जो आर्मी से हमारी बात हुई है अगर खाने की समस्या खाने के लिए अगर कोई प्रवंद करना होगा तो वो हमें सपोर्ट देने को तयार है और इसके लावा सभी जो हमारे लोकल्स हैं इसके लावा आपके माददम से एक और चीज कहेंगे कि जो रेड क्रॉस का हमारा अगर आप इसमें करना चाहें तो कर सकते हैं अगर आप उसके लिए हम फूड बैंक साथ एक फूड एट्यम से भी खोल देंगे जो रिलेक्सेशन पीरिद में किसी के बात पैसे नहीं है तो उन फूड एट्यम से राशन घर ले जा सकता है यह हमारी वल्लेरेबल पॉड़ेशन है जो होम डेलिवरी है वो हमारा ठीक से चल पड़ा है और हमारी ओर्डर्स जो है लगातार मुझे बताया जा रहा है दाइसों से उपर ओडरों हो गए हैं हम यह अशा करते हैं कि सभी लोगों को जितनी बेस्ट फैसिलिटी हम दे पा है कि आप अपने लेवल पर पास दीजी अगर कहीं सब्जी की दिक्कत मालनी जी आ रही है तो आप वहां के लोकल किसी वेंडर को बोलिए गाड़ी लेके आए और चमबा से लेके चले गाए अगर बाहर का पास है इंटर स्टेट पास है वो हम एक गंटे की बीच में भीतर जेलेंगे तो यह लॉकडाउन और यह सब जो है यह बहुत जल्दी खतम हो जाएगा अगर इसमें हम ध्यान नहीं देंगे तो फिर पता नहीं कहां जाके यह कड़ी जो है कि धन्यवाजी और कुछ जी अगर यह समस्य अगर आ रही है तो जो आपके केमिस्ट हैं क्या आप इसमें पूछ सकते हैं कौन से वाले केमिस्ट है इसको दिक्कत आरही है हमारे यहां से पास दे ली है उनको पास दे ली है अचा उस दिन वह यह आपके जो समस्य आई थी यह बड़ी उस दिन भी आई थी तो लोग कहने देंगे जी मेडिकल स्टोर खोल सकते नहीं को सकते स्टोर तो खुल रहे हैं अगर बैरियर पर दिक्कत आरही है मतलब इसमें सप्लाई की दिक्कत आरही है जहां से लारे है शौटेज है क्योंकि जुसूर से आता सारा माह जी आरे नहीं वे रहे हैं यहाज ही हो जाएगा अभी कर देते हैं सर एक यहाव और है कि लोगों की हम और हमणिया कर देती है जो घुस्वेजार पार जो कod अदयाम से सुं सब्सक्क्षीर स्रिक्ट पर्सन कर दिया अफोज है को उपपार काने मैं study कर देते हैं और हमेरे आफके माध्यम से सबी को बोलना चाहूंगा जो हम सारे एक्षन देरे हैं वह सारे के सारे यह हम सारे चूटगी देने से, इसमें जो हमारे यहां के चार या पांच बड़े जो एसेंशल ड्रग के सप्लाइर्स हैं, उनको हमने कहा है कि यह जो एसेंशल ड्रग है, यह आप मेंडेटरिली जो है, वहां से जब इनकी गाड़ी आ रही है, वहां से पठानपोर्ट से एक्वाइर कर बड़े के इनको वोम डिलिवरी तरके देंगे, तो यह पांच लोग हैं और इनको भी ऑप्शन नहीं है, यह लॉक्डाउन हमारी ऑप्शन नहीं है, यह एसेंशल ड्रग के डिलिवरी भी ऑप्शन नहीं है, इसमें एक लिए हो सकता है कि जो आब में वाइब बढ़ाया उसमें वो लोग जो कहां से दुवाई लाते हैं, कौन सी दुवाई चाहिए होंको वो इसमें इनफरमेशन डाल सकते हैं, जैसे होम डिलिवरी माले हमने लिस्ट बनाई है, ना, टेरा डिलिवरी पॉइंक्स की, वैसे हमने यह जो पांच-छे चैमिस्ट हैं, यहां के नाम हैं कृ नामनि उसमें हमारे क्लीमिक्स हैं, लैबची केमिस्ट स्टोर या इने हम फर्मेसिटिकल कुई बना रहा हैं, वो सारे के सारे एग्सेम्प्टेश को व् यह सारे ग्जम्प्टि रहे हैं। तरकि उनको क्या समस्य पेस आ रही है, वो आपको अपको क्लियर हो जाएगा, जो आपकी तरह से ब्यूस्ता किए यह वो उनको क्लियर हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, कर रख लेते हैं, यह मीटिंग रख लेते हैं, पर नहीं अगर समस्य आ रही है, उनकी गाड़ी जा कई इसको बना लेते हैं अगर आप की उनसे बात होती तो आपको बता दिजी सिस्टम बना दी जो और हमें बता दीजी कहा है तो लोग जिस जिस को कहां से वो अपनी दवाई लाता है किस दवाई की ज़ूरता है वो उसमें डाल दें आपके पास information collect हो जाएगी वहां से वो सारी information compile करके ला सर तो उस तरह से आप फिर खुद जो यहां ड्रंग वाले हैं उनको आप और करें कि यार यह दवाई कि अपे ऊत कर देगा उनकि मिल्क इंतर करते हैं कैण चाहिए जो आपको जो अनलाइन साइट है क्या फारम 125 तो यह उजाद्नेंग जो इस पे नहीं ही अ पहर सबाते हैं है इसक जो हम डोग की घ्रश को देशन में मिलीच आपका जोग, अब डोग को डिके स्वाविक जो आपके तरफ से अगर कोई इनको लिष्ट जाती है तो यह फिर नान उकुर नहीं कर सकेंगे अपने इनफरमेशन चीजी मेरे को यह द्वाईब कर रहा है अच्छा नहीं मेरे यह जो हमारे सारे ड्रॉग सप्लाइर जो मेडिसिन दिखते हैं उनका अपना सारा नेट वर्क है तो पठान कोट में जोनका टाइब आप है यह उसमें मंगवा ले ना वहां सही ले जाके लि सब आउनलाइन समान भुगवा रखा की जो हो रहा है वह सारा है जो द्वाईयां दिखता बहुत कुछ है तो उसको खुल नहीं पा रहे हैं कहां यहां पर एक रगमेल के साथ है अरे बड़े क्लियरली हमने इसमें लिखा हुआ है जो एकॉमर्स साइट्स हैं उनक्या जो समान की डिलिवरी है वो कंप्लीटली कंप्लीटली जो है कर्फ्यू के प्रोविजन से उसमें रिलेक्सेशन नहीं है इसलिए हमने हिंदी में भी डालके किया हूँ पिड़ीयाफ दाला हमने लिए इसी चमबा की पेज़ को उसमें देखना जो एक्शेंसिंशन इसमें कर दिया है कि उसको उसको इप गलें कि खरास की बॉल ऑन दिया कुछ भी ताण ऑजिते तिर में वह खंडन चड़ ए उसे पहले वार उस तो मतलब सपोगी से तुर मिल्स है को इस तरह के लोगों पर सर्व नजी रखी जाए है तुकर वह बिल्कुल सबकरवाई करें है विल्कुल सब कोई बोड़े देली हेल्प से रिप अपडेट किएया जाए या पर टार दिन के बाद जासे आप अपडेट करते हैं वह एसे वह वह अप मेंसन नहीं का प्रामार्ट हमें तरहां और उप्रामार्ट पुदी दिलिवेरी दिखनि प्राइट हमें के लिए कोई वह दूपर पोईं आप अप्राद के लिए कोई देखे ले न जो लोग एकमर्स से मुगारे हैं तोड़ा देख ले हो सारा किदास्फ इंट ना जो इनका medical check-up बड़ा जुदी है जी सर हम पोगों चीज है अगर हमें कोई शिकायत आए कि हम भूम डिलिवरी को बंद कर देंगे उस सेंटर से चाहिए परिक्ताम दोगी है हमने बड़ी सिंपोजी बात कही है उसमें home delivery जो फ्री आफ कॉस्ट होगी कि एक सेकेंड डिफिए आप यह लाइफ चला है लिए तो मैं अभी फोन कर दोगें जो इस टाइम हों डिलिवरी कर दिए यह आपकी शिकायत आ रही है कि होम डिलिवरी जो कर रहे हैं वह आप से एक्स्ट्रा चार्जिस ले रहे हैं लोगों से कि यह जरा आप अपने ग्रूप में डाव दीजिए वटसाइब जो ग्रूप इनका बनाया है कि इसमें एक ग्रूबे अभी जो है चार्जिबल नहीं है जरा इनको दाव दीजिए आप सब्सक्राइब करें किरें कि जो जैदेगे का किया है अपका सिस्ट्म सर्ट सर्ट इक सोबीज आज क्या अज ज़ागा इसम शर्ट अज के बाव बताते हैं आपको आपको शबाव जाए तो तो कि येदे याज जो लोगों तो कि फोट्वी और आलू 25 से 40 पॉंच गिया 30 से 50 पॉंच गया गोबी 40 से 50 है और क्रेल 120 पे गलू है मैं एक चीज़ पूछता हूँ अगर मैं यह कह रहा हूँ ना आप जरह एक लाइव रिकॉर्डिंग करके रेट पूछ लिए उनसे ठीक है और मेरे बास एक वीडियो ले आएगे बस यह सारी रेडियां जो ओवर चार्ज कर रही है यह जो दुकान कर रही है हमने बड़ा सिं चलिंगने है अगर कोई रेड जादा बतारहा है तो आपने कैम्हारा उन किये हैं जो कोई अगर आपको लग रहा है रेड जादा बता रहा अप ए मुबाईल पे रिकॉर्ड कर दीजिए और हमें अब टा सबस आजसे आज से मला तका से एक अफिरोगाई यह तिने करेगा ह मेरो, वो ठीक रहे नहीं, वो ठीक रहे नहीं, उन से लेंगे, हिरम, mandatory display of request, यह तो गरत है, देश में कर्शू लगा हुआ है, पर दान मंतरी, वो के मंतरी सब्सक्री आवान करें, के गरों से बाहर ना निकलें, शुरक्सित रहें, तो क्या reason रहे चंबा में के इस तरह की relaxation दी जा रहे है के borders तक लोग आर से कि, क्या reason रहे है, यह देखिए, यह जो आपका है, यह जो इंट्रस्टेट और इंट्रस्टेट मोगमेंट का इशू है, यह बड़ा complicated है, इसमें क्योंकि बहुत सारी एक तो राज्ये इन्वार्ड हैं, जिले इन्वार्ड हैं, ऊपर से एज यह अजादी, करी के एक अध्यार एक शेयर की थी, कर पोरे तो रुजब थी जन्वें की जो लगमेंट भाष्ण होगी वह उसमें, इसमें करहा है को काफि नहीं मिल रहे हैं, को इमको दब हाने की, और को सील कार्दी, चले आर हैं और उसके बाद जगह मिल रही है, और इस आपको लिखते हैं इतनी रोज लोगों से अपील कर रही है, मुख्य मंत्री जी रोज शाम को बुलेटें डाल गए है, कि घरों से ना निकले कर क्यों है, तो इस तरह की रिलक्षेस्ट न आपको नहीं लगता है कि ठीक नहीं रहीगी? है इस अगर हम देखि बार बार कर रहे हैं कि मरारोगों सेल है, kim कर रहे हैं कि इस अबquinho कर रहे है, वर ऐससे ने लोग हैं नाहीं कंपा रहे है. जो 10% लोग जो नहीं मान रहे हैं, उनके उपर एक्षन भी हो रहा है। और ये एक्षन जो वाग्य आगे पड़े हैं, ये जो हमारी स्टिक्टने से ये बड़े हैं। क्योंकि 90% लोग जो मान रहे हैं, 10% की वैसे आप उनकी जान खत्रे में निदा सकते हैं। और दूसरी से अराजकता भी फैलती है। दूसरी चीज है वो ये है कि जो सहर हमारे लोग फसे हैं। जो स्ट्रेंडेड हैं। जिनको लग रहा है कि हम फसे होने। उनकी एक्षन मान मदद होगी है। आप दिखिए नालागड में आठ डड़कों की रिपोर्ट आई थी। एस्जिम साब से बात की हैं। देश्टा जी से। उनों ने फट जाके काड़ी भीजी वहां पे सारा खाने बीने का क्राया। फोटो आई में रुकों आई रुकों है। अगले दिन फिर उनना फोन कर दिया जी। बहुत ही सी हम तो बड़े फ़से हैं, बड़े मुसीवत में। लोग भी जादा कर रहे हैं। और डीसी साब बोले हैं। बहुत कह रहे हैं कि हमने जो फैसिल्टी बनाई हैं, लोग उसमें रुकना नी चाहरे हैं। अब ऐसे कैसे चलेगा ना होगा। सर जोग मेंटल तॉप में रटाइडिट पर्सन बजार में ग्रूम रहे हैं। इनके लिए परचासत कहा इंसे जागता है। आप देख रहे हैं। सुबह शाम खाने पिने का एक ठीक जगा बठाया है। कर तुझ में चचा बाइड़को आप खेंंग में काहा हihi.. चला होए। सब थीक से चला है। मेंटल िरिट जो मारे थेender tea है। जो भार निच्चे जुखंटी है। जिनकी का लड़ी बर्नडरी बर्उपॉ披ॉपॉपॉपॉलेशन है.. अपने पैकेट्स भी बनाएं, वो भी आज मैं पोस्ट आपता हूं, वो जो उनकी फैमिलीज हैं, पांच-पांच की फैमिलीज के लिए पूरा किट बना दियो, वो किट जो है ड्राइ राशन का उनको सारों को सप्लाई करते हैं, तो उसमें तेल भी है, गरम, मसाला भी है, चावर भी है, वो एक हथे केटी दे देंगा, और खाने भी लिए आप सुनी रहे हैं, पिछे लपीजी की सप्लाई है, अगर मिट्टी के तेल की दिकतों तो मिट्टी का तेल भी दे रहे हैं, बड़ी अजोब भी दे रहेंगा, अजर आपने जैसे कहा है कि परशादसन ए कोई और लोग जो है इस तरह एकाउंट नमबर वर्सापज भी यर फेस्टूब के शेया शेयर करते हैं और उस पैसे तो लिए काटि करते हैं? वह से कथा करें और यह कठा करें और वह रिलीव के लिए लगाना चाहा है को भूल प्रिच और इसे ले इसमें लेशाब से हमारा इस चानल ऊटावार को इसका audit की होता है, सब कुछ होता है, और इसमें हम खुद ही सोचते है, रेड़ क्रॉस जो है, उसमें कोई भी वेक्टि अगर तान देता है, और किस फळ्दा से देता है, हम खुद इसका मिस्यूज होने से रोकते हैं, अगर आप इसमें देंगे तो किसी ना किसी के काम आई, वो काम अप देखिन ग्या इतना गड़ा जो इतना गड़ा जो बफर कॉरेंटीन न जिस्टेम है इसके लिए राश्ची की लिए जूरूरत हो जो एक जो कोई मिश्यूज करें तो निसके लिए आपको बदा है असके लिए भारती दंड सहीता, दिजास्टर इतना समय नहीं है कि हम इन लोगों को चनचेन करने लिए कि लिए किसी के पिछे दौर है इस टाम यो बी एक्ष्यू होगा वह एक्ष्यप्लारी एक्ष्यू होगा कि जानकारी लोह लिए कि त xenidara का स्नाल इंतल तो है जानकारी, वह ट् Dakar haa ्मारक पास पर जो हमारा यहां स्टार लगा था था फोन एटियम लगा रहे थे उससे तो लोग राशन लेगे हैं कुछ हमारे यहां एक लेबर फसी थी उसको गया है मैक्सिम वहां तो कश्मीर की और रहन की अगरीब हैं कुछ सुनने में के कुछ ऐसे लोग भी आके राशन लेगाती है जो रिष्पुष्ट हैं तो इस कैसे किस तरह आपन निजारीद करते हैं जलको इसके लिए अपने लोकल बंदों की मतलब इसका एक तो प्राइटिरे आम परदामों से लिस्त परदागी है करता में जो सारी फैसली यह प्रैमेरिलोेग जनकी आप डीएग करते हैं अभी हम एक न जो सारी फैसिलिटी है प्रेमेरिली उंके लिए प्राइमें यह भी बड़ा क्लारिफिकेशन करना जुदी तो इसके लिए के एक अधार कार्ड के रसन देज़ा है अधार कार्ड पे थोड़ा लोकल इंटेलिजेंस है अब कोई आदमी वो पता लग जाता है स्थिति के आउ नीचे बचारे तंबू में रह रहे हैं लोग को देख के बता आज पर अपने किसी लोकल बेंटर से टाप कर ले लगा ले अब मौसम भी साफ होगे है तो यह करते हैं चम्बा हर्चल ने बंदा प्रफाइल ले रहे हैं बंदा खुद बेचे का जीए पर है अगर वो अपना कोई अटेंड़न रगाना चाहे लगा दें लगा दें लगा वाला यह वहां पर रखे कर एक अभे पॉइंट अपना ओडर दे और वहीं सिफ गाड़ी में रखे और पैसे ले और चला जागा रहे है वो स्विच्छा से सर के मेंडेटरी है यह वो स्विच्छा से है है वे एक अडिशनल ऑप्षिन है कि किसी आदमी को माननो नीचे पे पेट्रोल पंक्स के लिए मेंडेट भी है यो स्विचर्स के लिए है अगर कोई राशन का कोई करना चाहे है तो पेट्रोल पमानूप करना पड़े है IOCL है, SJBNL है और NHPC है यह भी साहता करने के लिए बहुत पढ़ चड़ कर ना सहयोग देने की बात कर रहे हैं शायद यह जो distribution of food items है यह उनके माध्यम से भी हमारी जितनी इंडस्ट्रीज है यह जो प्रोजेक्ट्स है वहां से भी काफी हमें सेयोग मिल रहा है सरेक हमारी जो MP है कांगडा चंबा गे उन्हों ने भी कोई 33,00,000 के संथिंग चंबा यह भी बड़ा इंपोर्टन है क्योंकि आपको पता है कि भगवान ना करें किसी को infection हो अगर हो जाए तो उसमें जो ventilator का जो है वो काफी important रोल रहता है तो मानिय सांसद महदे ने इसमें तीन ventilators के लिए इसमें 33,00,000 की राशी जो है वो दे दी है वो हमारे पास आगी है और इसका ओडर जो टांडा वाले कर रहे हैं तो मेरे खिला से वो ventilator से अभी तीन और आज़े और बड़े advanced और latest ventilator जो है वो जिले के लिए सांसद महदे है यह अगले 14 दिन में ख़ड़ होते हैं तर पिछली मुटिन में हमने गाइनरी डॉक्टर के बारे में आप से बात रखे ती है गाइनरी डॉक्टर ने जो अपना खुषी पे तले गया या रजाइन दिया दोनों में से अभी कोई भी बात क्लियर नहीं की जानी है पर वह अपना खुषी जो अपना खुषी जो प्रदान पो यहारा नहीं के दिस्लोसिवेटी फिक्समाट जाएगा कोई काओ में आता है उसके बारे में इंफरमेशन आप देंगे और चेक रखेंगे कि वो कहीं आदो नहा दुबारा बाग के गई ज़े नहीं यार अगा इसा उन अपर आप देख सकते हैं कि लोग घुद कम दिखाएते रहे हैं सुबर दस बज़े से दो वज़े तक कर्फ्यू में ठील दी गई है लेकिन उसके बावजू यहां लोगों की भीड कम दिख रही है लोग समझ रहे हैं कि उन्हें घर में ही रुपना है जो ज़रूरत का समा कर दो यहां लेने आपको दिख रहे हैं और यहां पर जिस तरह से विवस्ता की गई है उस विवस्ता को चलते यहां पर काफィ भीड़न नहीं जिखने को मैं जहां पोलिसीर अदिकारी यहां पर हमारे साथ हैं उनसे पूर्ट किया कि आके जो विवस्ता है इसके बारे में सब्सक्राइब जो कल और आज में काफी भीड कम देखने को मेरे क्या क्या है कि भीड तो उतनी है लेकिन वेवस्तित है इसलिए हमें कम देखने को मिल रही है जो वन वे ट्रैटिक है यूमन्स पर उसकी कारण जो लोग है वो एक जगा गठे नी उजे और जो अमरजनसी में लोग से लहां दे रहे हैं है क्या दिए विवस्ताइश के गए जह लेकिं है उनके लिए का वीजएगा तो पासेज है लोगों के दिए में हो Cem Hill similar है नोग बनाएगा हैं कुछ फिर से बनाएगागा टो भी आफ ठीजे लिवाउट की सप्लाई की चेहन डोपनी नहीं चाहिए। आप ने देखा कि दुष्टित तरीके से अगर काम कीया जाया तो यहां पर जिस तरह से आफ फीड नहीं देख रहे हैं। दोग नेखने करकेushing, नहीं की घिल द मारीजा में दीक लो में सब्सक्राइब बैकला हैं मोसित क्या है। इस पूरी तेकिस हुआ है, कि आसरा इस पूरी द में सब्सक्राइब को निय cooking में के सदीखत गारी है। प्रिण नमस्टाजी, जिस बताईगी जो दवाईया जो पूरी दवाईया है, जो पूरी दवाईया बेदी है, जैसे बच्चों का जो दूद हो गया, जो मदर फीड नहीं करवा सकती, वो बॉक्सी जो यूज करते हैं, वो दूद खतो हो एतने दिन हो गया, क्योंकि जब ल जो पहले जमाबंदी कर लिए जादा कठा कर लिए तो क्या उनके अभी लोग आ रहे हैं बूद लेने को दो बापिस रिपीटिटिटली आ रहे हैं कि दो डबे और देदो की आगे पता नहीं कितने दिन हो क्योंकि उनको भी पता चल रहे हैं कि ट्रांस्पोर्ट ना चलने डिशा infrastructure लेकिन कुछ कबायां जो हैं कम लोगों को मिल पारही हैं क्योंकि अबाइग इंड़ माझा ंब में बच्चों को दूर्टि पिलाती जो डबे माच कर लिए पर तो नहीं को दूर को नलिया ने मूग सकता है तो और भी उसकी डिमाड है लेकिन पिचे से सप्लाई दूज की आने से लोगों परिशानी होगी, लेकिन जिस तरह से आप देख रहे हैं, फीड कम है, यह रहा की बात है कि लोग अपने घरों में रह रहे हैं, जिरूरत के लिए ही आ रहे हैं, और यहां की विवस्ता को देखते हुए, अगर इसी तरह स चार रूप से सब कुछ चलता रहा, तो आने वाले समय में करोना वारिस के लड़ाई जो है, सही दरीके से लड़ी जा सकती है, न्यूजटिन हीमाचल के लिए शंबा से. कुछ परने दो हीमाचल के लापारा फजता के लिए तरने तर्कोत्र हेँए, सवे良 Langी व welche पे तर्सके लिए से, के लिए हीमा सवीमा है, से कुछ प्यून है कि मुम है पूंशे के लिए जसे खरूगाई है। आज एक संकट की खड़ी है पुपन हुई है जो की एक बड़ी व्यावक स्तिती है जिसका की सामना माननिये हमारे करधान मंत्वी मोजी जी के नेत्यतों में ब्रेश और प्रदेश में माननिये जैराम भागो जी के नेत्यतों में ये प्रदेश एक जुप होके इसका सामना कर रहा है हम चम्बा में भी व ऐसे परवासी लोग और यहां के जो ध्याडिदार ऐसे लोग हैं जिनके पास खाने की असुविदा होगी हैं, उनको हम सभी समाज से ही एकत्र करके, क्योंकि समाज का समाज के लिए ही जाएगा, तो समाज के लोगों, प्रवद्व लोगों दोरा, संपन लोगों दोरा, जो अपने लेक कमाई से धन राशी, इनका इंड में जो भी समान दिया जा रहा है, हम यह सारे कारे करता, विश्विद परश्वदोर सेवा भारती के कारे करता जो हैं, वो उसको एकठा करके, और उन पहुचाने का प्रयास कर रहे हैं, आज की स्थिती में खाली केवल सर्कार ही इस काम को करें, ये संभव भी नहीं है, सारा समाज, सारा देश एकजुट होके, सारी सिस्थाएं जो की समान्य रूप में भी सेवा का कारे करती हैं, वो इस घड़ी में सब एकजुट होके, जो व उभर के सामने आएंगे, धन्यवाद, नमस्कार, सीटी चैनल में आपका एक वार से स्था स्वागत है, आज चंबा जिला में कर्फ्यू का पांच मा दिन है, आप देख सकते हैं कि सुबह 11 बजे से दो बजे तक कर्फ्यू में ढील दी गई थी, इस बीच लोगों ने अप पूलिस द्वारा पूरी ब्यवस्ता की गई थी, वहां पे ताकि जो है वहां भीर ना हो, साथ मी, सोशल डिस्टन्स का भी खयार रखा जाए, आप देख सकते हैं कि पीछे तक जो है, यहां से लोग आ रहे हैं, बड़ी ब्यवस्तिक धंग से लोग आ रहे हैं, और एक तर अबचि से राज्ता है, वहां से लोग चोगांद के दूसरी तरफ से घूम के जिसे ठंडी सड़क, हवा बंगलु कहा जाए, वहां से घूम क्या रहे हैं, और डाखाने से होते हुए होस्पिटल से घूम के लोग जो है, यहां से फिर वापिस जा रहे हैं, तो सब्जी और जाए बिट में सब्जी मंडी और जहां पे जो राश्न दुकाने हैं, वहां राश्न के दुपाने से समाने देते हैं और बड़े वे वे नग-ढ़र कहा जाता है, वन वे जो देवस्ता प्रसार्शन दौरक की गई है, यही बज़े है कि लोगों को रश देखने को मिला आप देखते हैं किस तरह से दूर तट लोग बड़ी असानी से लुट है प्रशासन दारा जिस तरह से ब्यवस्ता की गई है उस तरह से यहां भीड बहुत कम देखने को मिल रही है लाकि प्रशासन से बात हुई हमने उनसे पूछा कि यहां भीड क्यों नहीं है उन्हें का ज सरकल लगाए गये हैं वो सोशल डिस्टेंस के लिए प्रशासन द्वारा लगाए गये थे ताकि लोग एक दूसरे के संपर्क में ना आए और दूर रहे हैं हम आप देख सकते हैं कि अभी भी यहां रश नहीं दिख रहा है लेकिन लोग आ जा रहे हैं लगातार लोग जो ह अपना सामान खरीद के अपने घरों को जा रहे हैं आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां बेवस्ता की गई है और थोड़े सी दवाईयों की बात करें तो दवाईयों की दुकानों पे जो स्टॉक है वो धेरे ख़तम हो रहा है लोगों में एक पैनिक फैर रहा है कि यह ज दूद की जो डबो में दूद आता है उसकी जो कमी देखने को मिल रही है क्योंकि लोगों ने पहले ही अपने घरों में स्टॉक कर रखा था और छेचेशे डबो ने ने घरों स्टॉक जमा किया हूँ था लेकिन अब दोबारा फिर से उन दबे ने के लिए आ रहे हैं इसक प्रवन फैलता जा रहा है उसको बचाने के लिए लोगों से यही प्रात्ना की जा रही है कि अपने घरों में रहो शुरक्षित रहो अगर बाजार में आना है तो सिर्फ जो जरूरत का समान उनी चाहिए तभी वो बाजार में नहीं है और अगर घर में पहुंचते हैं तो सबसे पहले हाथ दोए हाथ दोने के बाद जो है बाकी के काम वो कर साथ है तो हर कोई यही रुकष्ट कर रहे हैं कि घरों में रहें शुरक्षित रहें हलांकि यहां पर देख सकते हैं आप कि यहां कर्याने की दुखाने कुली हैं सर्जी की दुखाने कुली हैं लोगों य सेवा बारती ने भी एक अपने आपको प्रस्तुत किया है कि समाज का जो उच वर्ग है जो नाड़े वर्ग है जो समर्थ चाली है वो उन लोगों से जो राशन एकठा करके वन्चित लोगों तक बन चाया जाए तो इस करम में पुरा समाज आगे आया है और हमें जी वर्गे सहयोग मिल जाया है लोग जैसे बेखा आपने की राशन आटा चावल डाले दे रहे हैं और हम उनको वन्चित लोग तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं इसके अलावा हमारे पास होस्किटों से एक केमिकल मिला है तो उसका हम चिड़का भी सासाथ कर रहे हैं की जगाबर तो दोनों काम साथ साथ हो रहे हैं आप इसने जनों से यहां पर जो सेवा कारे कर रहे हैं आपकी रिखनस्ताय उसे लगरी है आप लोगों के पास के तो किस तरही की दिखकते हैं आपकी समझ में आरी लोगों को क्या दिखकतों का सामना करना पड़ गाए अभी तर्ट जो वंचीत वरग है वो तो एक मन में डर बैठा हुआ है कि बीमारी के कारणी जो बंदू है कि ह पूरा समाज आपके साथ है प्रदानमंत्री जी आपके साथ हैं सरकारें आपके साथ हैं और पूरा समाज तत्वर है कि कोई ऐसी समस्या ना आए किसी को भी जब भी कोई समस्या आएगी बोजन की अभी तो पहला पहला जो सबसे मुख्य समस्या है बोजन तो गरों में रह कि आपकी दूर होगी और आप तक राशन पूंचाया जाएगा अपने देखा कि हर तरह से प्रयास किया जा रहा है कि वाइरिस की लड़ाई को खतम करना है कोरोना वाइरिस को संकर्मन है इसकी चेन को तोड़ना है इसलिए हर क्षेत्र में सरकार प्रशाचन पूलिस लोग स् इस बात में लगे हुए है कि इस संकर्मन को रोका जाए और इस संकर्मन को रोकने का एक ही तरीका है कि लोग अपने घरों में रहें जरूरत पढ़ने पर ही बाहर निकले अन्य था वो घरों में रहें शुरक्षित रहें यगर बाहर आएंगे तो आग को संकर्मन लग सकता अगर यहां पर अगर विसी की चीज की जरूरत है तो सुबह करफी में जब धीर दी जाती है तो वहां आकर अपना जरूरत का समान खिरी सकते हैं लेकिन जरूरत पढ़ने पर धर से एक ही आदू जो है घर से बाहर निकले और वो भी जब वापिस जाये तो अपने हाथ को अच्छी तरह से धोले ताकि जो बाहर से अगर गल्ती से भी संक्रमन के जो लक्षन आप दिखते हैं तो अपने परिवार को भी इंफेक्ट रहते है इसलिए हमारी भी आपसे यही प्राकन रहेगी कि घरों में रहें शुरक्षित रहें तो जिस तरह से इस संक्रमन को रोकने की कोशिश की जा रही है हर कोई परियास कर रहा है चाहे सरकारी या गैर सरकारी तरीके से हर कोई यही चाहता है कि इसका संक्रमन को यहीं रोका जा में जिस तरह से इस घिमारी ने अपना तांडव मचाया हुआ है कोई भी नहीं चाहता है कि यह Tandav यहाँ हमारे भारत में हिंदुस्तान में भी इस तरह का Tandav मचें इसी बर्त इसी लिए जो है जो है इस संक्रमन को रोकने चाहता है देख रहे आप देख सकते हैं कि यह सेव आदमी हैं जो ध्याडिदार मजूर हैं उनको ये राशन पहुंचाया जाएगा ताकि वो भूखे न रहे हैं हर किसी की यही कोशिच रहेगी कि कोई भी आदमी हिंदोस्तान में कोई भी लोग भूखे न रहें क्योंकि इस संकट की घड़ी में अगर दूसरे का साथ देंगे तबी जो है इस लड़ाय को लड़ा जा सकता है बहुत से ऐसे ध्याडिदार मजूर हैं जो सुभा कमा कर शाम को खाते हैं उन लोगों के लिए यहां पर कुछ जो समान पहुंचा रहे हैं और उनकी सेवा कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां यह राशन जो है एकठा किया जा रहा है और यही राशन जो है लोगों के घरों तक पहुंचाया जाएगा ताकि उन गरीबों को जो भुखे हैं उन गरीबों को यह राशन पहुंचाया जाएगा जाल है जाल है जो है उन लोगों के तक पहुंचाया जाएगा जो लोगों तक पहुंचाया यही एक हिंदोस्तान की खासियत है कि इस सरे जो जब को इपता ही है तो उस जुटा को लेकर लोग जो है एक जुट हो जाते हैं और एक जुटा की वजे है कि आज हमारा हिंदोस्तान दुनिया के लेक्सिंट बस्तब सर उप पर माना जाता है जब प्रणान मतिन रेंदर भोटीजी ने लोगों से अहवान किया था एक दिन के लिए अपने घरों को भरों में रही तो पूरे अधोस्तान की लोगों से घरों में रहे ते यही था एक जुटा का प्रणाम और यह एक जुटा है जो हमें लंबे समय तक दिखानी बढ़ेग उन्हें खाना पॉंचाया जा रहा है, ये सिल्शला इसी तरह से चलता रहे जा तो इसमें कोई दोराय नहीं है, किसलाय को लड़ने में कोई किसी कोई रुकाव अटा सकती है, बस हर किसी को यहीं सोचना है कि उन्हें घर में रहना है, घर में रहेंगे तो सुरक्षित बिक्सित देश, बिक्सित देशों की बात करें, तो वहां पर ये बिमारी इतनी फैल चुकी है, उन से बिमारी जो रोकी नहीं जा रही है, हमारा भारत इस बिमारी को रोकने का एक ही तरह का है, कि अपने घरों में रहें, अगर घरों में रहेंगे, तो ये बिमारी नहीं फै अगर आप बाहर निकलेंगे, आपको वो बिमारी के संक्रमन लगेंगे, तो उन संक्रमन से आप अपने पूरे परिवार को, पूरे महले को, पूरे सुसाइटी को खराब कर सकते हैं, इसलिए हमारा आप से यही निवेदन रहेगा, कि घरों में रहें, शुरक्षित रहें, ब तुली रहती हैं, अगर आपको जुरूरत है, घर से एक विक्ति जो है, घर से आए और समान करीदे, लेकिन जाना यहां भीर डालने की जुरूरत नहीं, हालां कि चंबा प्रशासन की तारीफ करनी होगी, क्योंकि जिस तरह से यहां ब्यवस्ता की गई है, हालां कि लोगों पूरी तरह चल रही है, यहां बेवस्ता की कि वान बेट रभी कि यही रवती से घुम के लोग आ रहे हैं, बूसी जाना पड़ रहा है, रास्ते में जो भी सामान करीब रहे हैं, लोग बुड़े सुचारों रूप से चले हुए हैं, तो किसी को भी किसी तरह की दिकत नही ही आ रहे हैं, लेकिन दवाईयों की बात करें, तो कुछ दिनों तक दवाईयों की संकट आ सकता है, लेकिन वरशासन उसके लिए भी प्रयास करे जा सकता है, जल्दी इसकी समस्या भी हल कि जा सकता है, तो हमारा एक बार फिर आप से यही निवेदन रहेगा, ज्यादा से ज्यादा घरों में रहने की कोशिश करें, जब कर्शुप में ढील दी जाती है, तो जुरूरों का समान खरिदने के लिए यहां पहुचे, परस्थ यहां लोग दूरी बनाये के चल रहे हैं, एक मेटर की दूरी कम से कम, हर लोग एक मेटर की दूरी पे चल रहे हैं और इस जब दूरी बनाये हैं, तो आप देखे सकते हैं की लोग बैठे हुए हैं और समान, ज़रूरत का समान खरिदे, के लिए यहां बैठे करिदने के लिए आए हुए हैं, तो इस तरह ही लोगों को आगे भी जो है साथ देना पड़ेगा, प्रशासन का साथ देना पड़ेगा, जिसकी मेटर से इस मुमारी को रोकर जाते हुए हैं, तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूलिस चुआ रहे हैं, पूरे ब्यवस्तित तरिके से लोगों को भेजा रहा रहा है, यह जो वन बे ट्रफीक की गे है, इसमें लोगों को चलने में भी कम से कम एक मेटर या दो मेटर का गैप बोला गया है, यह जो वन बे ट्रफिक ही गई इसकी बिजए से जो है यहां बिश्तिस तरीके से लोग जा रहे हैं यही बज़े है कि यहां भीड देखने को नहीं मुल रही है आप समझ सकते हैं कि किस तरही से परियास किया जा रहे हैं कि इस महामारी को रोकना है और रोकना ही है यह तभी संभव है जब आप लोग घरों में रहेंगे शुरक्षित रहेंगे जब कर्फी में धील दी जाती है तो उस समय सिर्फ तीन घंटों के लिए आप एक आदमियाव का घर से एक मेंबर जो यहां आ सकता है और दवाईयों की दुक के साथ रहें जो कर्फी में धील दी जाती है तो एक ही ब्यक्ति जरूरत का समान के लिए बाजार आए और घर वापिस जाए तो अपने हाथ अच्छे तरीके से दोलें आप देख सकती कि मैडिकल स्टोर जो है यहां खुले हैं और यहां पर किसी तरीकी कमी नहीं है अलांक कि चंबा में जो समान आता है और जसूर से आता है और जसूर से जो पंजाब से सारी सप्लाई आती है तो पंजाब से हमाचल में जो बॉर्डर पर जो सप्लाई हो नहीं आ रही है तो कोशिश की जा रही है दोनों इंट्रस्टेट बैरियर पर कोशिश की जा रही है कि जल् कोई यही कहता है कि घरों में रहे हमारी भी यही प्रातना रहेगी सिटी चैनल के माधिम से आप लोगों से यही प्रातना रहेगी कि अपने घरों में रहे शुरक्षित रहे कि अपने है कर दो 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 कर झाल झाल जो भी लोग जो भी लोग जो गरों से बाद जैसे संजाब से जैलुद्याना से अभूसर से आया है उटके लगाने हैं उस कारे को आज हमें संपन किया है उसके बाद जब यहां पर पुछे तो यह गरीब आदमी काफी पूरी हालात में था उस अड़ पर गूम रहा था दो जिन से उसके सारे कपड़े हमने उतरा है उसके बास को नगा रहे हैं और नए कपड़ इसका भला हो जाए जन्यावाद आज लोक्डाउन के जलते हम पंचाइप में दोरे बे गए थे और रास्तिने ये आदमी आ रहा थो हमने सोचा कि इसको साफ सफाई करें और नहाए तो और खान अवगारा किलाए मैं मालन स्टिने फेख अठवारा कार भालन कर लिए आढ़ में तर पॉर ममना तल्क बिएन सोचा मैं हई क्या वा है और आव अची है गया गयां हुआ अग्यां के लगाई जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज ग्रांप चाइस रोल में एक काफी दिनों से जो ये एक शक्स था जो की रोज यहां से आता जाता था और इसकी माली हाल जो थी वो बहुत खराब थी तो मतलब इतनी बूरी हाल थी की इसको यह पता नहीं था की मेरे उपर क्या है कि मेरे कपड़े हैं मेरे कंबल गंदे बिल्कुल इसने तने बड़े डाड़ी बाल और आज गराम पंचाइत के साहोग से मुझनिए हमारी प्रधान साहिबा और उप्रधान जी दिरिज नियाल और बाकी गाउं के सबी लोगों ने जो है ये देखते हुए आज इस बुजुर्ग को जो है वो निलाद लाके जो है इसके बाल बूल कटवाके बिल्कुल स्वस्त कर दिया क्योंकि सफाई में जो है एक कहवत है कि आदमी को साफ सुतरा रहना चाहिए तो ये हमारा एक कदम एक पैल हमने की थी ये प्रदान औरोग प्रदान जी के माध्यम से जो है ये आज इस रोल गाउं में ये वजुर्ग जो है बिल्कुल साफ फुतरा करके जो है ये अभी आप देख रहे हैं कि ये अब इसको खाना जो भी खलाया जा रहा है और अपना नाम जो ये नहीं नह कुछ जाने पर इनोंने अपना नाम निंखाया और आज ये इतना अपने आपको हरका महसूस कर रहा है और इस करोना के वारिस के चलते हम लोगों को जो हो स्फाई का फूरा द्यान रखना चाहिए और सोशल डिस्टेंस जो हो बड़ा जूरी है और आज ये काम करते हो भी ह हम लोग जो बड़े सोशल डिस्टेंसिंग में थे मतलग काफी दूर दूर खड़े हुए थे लोग हम लोगों को फिर से एक बार पुना बोलना चाहते हैं कि आप लोग जो हाँ घर से ना निकले सोशल डिस्टेंसिंग जितने ज़्यादा रखेंगे उतना जो है हम इस वारिस को जो हो कवर करेंगे इस वारिस को जो फैलने से रोकेंगे तो मैं पूरा सीटी चैनल का बहुत बहुत अभारी हूँ कि ये अपना पूरा तन्मन धंसे जो हमें लोगों के बास जा जाके पूरी कवरेज कर रहे हैं और लोगों को जो है पूरी सूलुत दे रहे हैं कि सारा बंद पढ़ा हुए लोग सोशल डिस्टेंसिंग के अंदर हैं तो मैं पुना अपनी दन्यवाद करता करना चाहता हूं कि उन्होंने शहर में भी इतनी अच्छी वेवस्ता की है कि जो सोशल डिस्टेंस है वो बड़ा मजबूत रखा हुए है और यह सब हमारे लिए हो रहा है हम लोगों को भी इसने बरपूर सायोग दिना चाहिए धन्यवाद चैचम्प हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दो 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 कर कर दो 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 झाल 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 यारा बजे से दो वे तक धील भी दे रखी है लेकन ये लोग यहां के गाउवाले इतने चेतन हैं इतने चेतन हैं कि ये घर से बाहर नहीं निकलते हैं बेना किसी कारण से सब कुछ इनको यहां मिल रहा है दूद घरों में हो रहा है इनके सबजी अपनी हल्की फुल्की सीजन पे निकल जाती है अभी तो सीजन भी निया सबजियों का जिसके लिए इनको दुकानों पे डिपेंट करना पड़ता है परसासन से सिर्वेक निवेदन है कि वो किसी एक राजपरवाईसी वासी को गाड़ी का परमिट दे दे ताके वो सबजी मंडी से सबजी दाके यहां काउं किये जो अनिवारत है जो उनकी रिक्वार्मेंट है जो उनकी कमी है वो उसको पूरी कर सके है इसके लावा परसास सरकार की बनाए नियम करतव्य जो है उसको अपना एक moral विक्तिकत ड्यूटी समझ के उसको निभाए किस थे स्टबड़ है ऍले हैं के उसके नियक्तिकत ड्यूटी साथ एक Season 5 कि सेर्दाना एक horror विक्तिकत ड्यूटी समझ के उसके से लिदाम मैं शयना एकृमियू आध के इसली है? प्रफ़ार शाल कि अ कि अ कर दोग एफ़ दो जाग घट जाग कह पिर दो आगवेकं तेदा सन्यों गुटिवे कि अ दो बाग कि अ कि भाग कि अ टुल हो अ घज कर फुटिए क्षबिग का दो कि अ कि अ बढ़ प्री अगर हो बाध जहरे बाग ब्राव कि अ झाल झाल झाल